नमस्कार दोस्तों रोक वार्जेब आपका स्वागत है मैं हूँ अर्जेगा दोस्तों इस वीडियो में बात काने वाले स्नैप्टेकर 710 और वावई के लेटेस्ट के बारे में इस वीडियो में इन दोनों प्रसेसर के बीच में जो एक फुल कंपरेशन करने वाला हूँ और मुझो मी देगी बहुत ही जलत 30 भी हो जाएगा 35 भी हो जाएगा 50 भी हो जाएगा तो यहां पर हम सिधा आदे टॉपिक पे और हम हमेशे की तरा जो एक केडेगरी वाइस बात करेंगे करते हैं CPU,GPU, AI connectivity, display, storage, camera जैसे हम करते हैं वैसे ही करेंगे और मैं आपको अंत में अपना फियर opinion भी दे दूँगा तो यहां पर सबसे पहले बात करते हम सीप्यू से तो यहां पर जो आपको सीप्यू मिलता है 2.2 GHz के प्रक्लॉक्ट और बाकी के जो छे लो पार कोड है वो यहाँ पर काम करते हैं ARM Cortex A55 के उपर जो कि यहाँ पर 1.7 GHz के उपर क्लॉक्ट है यह जो प्रफेसर है यहाँ ही अपने डिजाइन किया गया है 10 NM technology को उपर अगर हम बात करते हैं Kiran 810 की तो इस पर आपको मिलता है सेम CPU के डिजैन जहाँ पर आपको 2 Hyper Code मिलता है और 6 जो आपको लो पार कोड मिलते हैं लेकिन यहाँ पर जो दो Hyper Code है वो यहाँ पर काम करतें ARM Cortex A76 के उपर 2.27 GHz और जो बाकी के 6 लो पार कोड है वो यहाँ पर काम करतें सेम ARM Cortex A55 की पर लेकिन clock speed जो थोड़ा सा ज्यादा है यहाँ पर वो है यहाँ पर 1.88 GHz का अब यह जो प्रसेसर है यह डिजैन किया गया है 7 NM technology के उपर जो की काफी ज्यादा बैटरी एफिशेंट होने वाला है यहाँ पर अगर हम बात करतें GPU की तो Snapdragon 710 में आपको मिलता है Adreno का 616 वाला GPU जो की यहाँ पर 500 MHz के उपर clocked है और जो Huawei के Kirin 810 है उस पर आपको मिलता है Mali का G52 वाला GPU जो की यहाँ पर 850 MHz के उपर clocked है तो यहाँ पर GPU के अंदर भी आपको जो है Huawei का जो प्रसेजर है Kirin 810 वह यहाँ बेड़ा देखने को मिल जाता है यहाँ पर हम बात करते AI की तो Snapdragon 710 में आपको मिलता है Qualcomm के तरफ से आने वाला Multicore AI Engine जिसके चलते हैं आप जो है कैमेरा में गेमिंग में वाइस में सिक्यूर्टी में और बहुत से जिगाव अपर जो है AI के टंग्स वगड़ा बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाऊगे और यहाँ पर जो है इतना तो बताई सकते हो कि इसका जो AI है वह यहाँ पर Qualcomm के 710 से बहुत ज्यादा बिटर है यहाँ पर हम बात करते कनेक्टी वीडिए की तो स्नैब्रेंग का जो 710 है इस पर आपको देखने को मिल जाता है एक 15 वाला मोडम जिसके जलते आपका जो डाउनलोड स्पीड है वह जाएगा यहाँ पे 800 Mbps तक और अपलोड स्पीड आपका जाएगा 150 Mbps तक यहाँ पर आपको इस परसर में मिलता है वाई-फाई का 5 वाला वर्शन जो कि है यहाँ पर 802.1 AC और Bluetooth के अंदर भी आपको 5.0 वाला वर्शन देखने को मिल जाता है साथ में आपको NFC का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और जो Huawei के Kirin 810 है इस पर आपको मिलता है थोड़ास अलग category 12 वाला मोडम डाउनलोड के लिए इसके अंदर जो आपको डाउलोड मिलता है वह यहां पर 1.4 Gbps तक और अप्लोड स्पीड अपका हो जाते हैं यहां पर 200 Mbps तो यह भी काफी जो आपको सही देखने को मिल जाता है बहुत ही ज्यादा है अगर आप सब्सक्राइब के साथ अगर इसको कंपेर करोगे तो इस मामल में इक्वेल है अगर हम बात करते हैं यहां पर में चीज़ की जो कि यहां पर कैमेरा तो यहां पर आपको जो स्नेप्रेंट का सेवेंटेन मिलता है इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है स्पेक्ट्रा टूफिफिट वाला आईसपी बोले तो इमेज सिक आपको पीछे के चार कैमेरा मिलता है तो सिंगल का तो मैं नहीं बता सकता लेकिन डूएल में आपको 40 प्लस 24 मेगविसल कैमेरा का सबूर जो है देखने हो मिल जाता है यहां पर अगर हम बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग्स की तो आपको जो स्नेप्डेंग के सेवे जो मिल जाता है लेकिन मुझे 4K वाला नहीं पता लेकिन जितना अगर आप देखोगे प्रोसेसर का जो है डिजाइन और कैमेरा बगरे का जो चीज है लगता तो ऐसा ही है कि इसमें भी आपको 4K 30 एपस का ऑप्शन होना चाहिए हो भी जाएगा क्योंकि मुझे नहीं पता कि वावी के जो अनोबा 5 उस पर है की नहीं है लेकिन 4K 30 एपस है और 4K 30 एपस भी ज़रूर से होने वाला है अगर हम बात करते हैं यहाँ पर डिस्प्ले सपोर्ट की तो यहाँ पर जो स्नैप्डेन का 710 है इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है QHD Plus वेले डिस्प्ले की सपोर्ट जो रिजूलेशन है वह यहाँ पर निकल काता है 3360 x 1440 तो काफी जो अच्छा आपको देखने को मिल जाता है लेकिन जो वावी का Kirin 810 है इसके अंदर फिर से वही गैरेंटे आपको मिलेगा Full HD Plus की डिस्प्ले की सपोर्ट जो कि यहाँ प अतलब बाखी चीज़ें मैं सही बोल रहा हूँ आपको लेकिन अक्च्छल मुझे नहीं पता आपकी डिस्प्ले सपोर्ट क्या है और वीडियो रिकोडिंग क्या है अगर हम बात करते हैं पर चार्जिंग टेकलोंजी की तो जो स्नैप्रेकन का 710 है उसके अंदर आपको मि स्नैप्रेकन का 710 और के देखने को मिल जाता है और अब मैं बता था इन दोनों में सुझ आपको कौन सा यहां बेटा देखने को मिल जाता है और वह ऐसा क्यू है यहां पर मैं आपको क्लियर वीन बताता हूं जो कि है यहां पर कि यह एक्ट वन जिरो एक्टम क्लियर वीन है कोई बेमतलब शक वगएरा कुछ भी नहीं है क्योंकि यहां पर सबसे पहली बात कॉटेक्स ऐसे इसेटीश वाला डिजाइन उपर से आपको जो एसेवें नान 4K 30 30 पिस भी जरूर्वर से होने वाला है और यहां पर अगर अप सारे के सारे जो चीज़ें देखोगे तो वहावी का काफी ज्यादा पाउरफुल मुझे यहां पर लगता है तो यहां पर मेरे खियाल से यह यहां पर क्लियर वीन होना चाहिए आपको क्या लगता है आप म सब्सक्राइब कर दिए साथ में लाइन को दुआ कि उस ओल वाले बटन पर क्लिक कर देना है क्योंकि मैं यहां पर हुजाना है ऐसी वीडियो लेगा आता रहता हूँ मिलते है अब सब्सक्राइब वीडियो में करें पर किसा तब तक लिए आसी वीडियो हमेशा स्माट रहिए